ये बचो नमस्कार जैशे कुछनो राधे राधे कैसे सब आई होब आप सब बच्चे सुंगे मस्ती से पढ़ाई कर रहोंगे आई हम अब बनाता अनन्द अन्ना सर बीटेक फ्रमाइटी डेली एंड स्वागत आप सभी का इस चैनल पे जिसका नाम है अनना अकाडमी कोड़ा बचो अगर आप चैनल पे नए हो तो फड़ा फड़ा से चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा बहुत सारे बच्चे जो जे एडवांस टू जिरो टू फॉर का एक्जामनेशन लिखने वाले हैं उनके लिए वीडियो गेमचेंजर हो सकता है वो एक्जाम जिसके लिए आपने दो साल तक कड़ी मेहनत की, कड़ी तपस्या की इतनी सारी बाधाओं को जोहला, इतनी सारे नेगेटिव कमेंट्स को देखा इतनी सारे अपस एंड डाउन्स को जेला है वो examination अब नजदिक आ गया है बचो J-Advance 2024 का examination जो 26 मई को होने वाला है उसके लिए बिल्कुल भी समय नहीं बचा है और मेरा मानना है कि अभी तक अपनी preparation को best करने के लिए जो भी आप कुछ कर सकते थे वो आपने कर लिया है तो समय आ गया है J-Advance का examination के strategy का हमें बिल्कुल अपनी strategy को बहतरीन बनाना होगा so that की number जो है बहुत तगड़े आए बचो मैं 20 साल से सिक्षा की काशी quota में J-Main and Advanced के लिए बच्चों को maths की सिक्षा देता आ रहा हूँ और मेरे mentorship मेरे teaching में बहुत सारे बच्चों ने जो J-Advance का examination न बच्चों ये 6 घंटे का एक लंबा इम्तिहान है जिसमें सिर्फ और सिर्फ आपकी subject का test नहीं होता है सिर्फ और सिर्फ आपके knowledge का test नहीं होता है उसके अलाबा भी बहुत सारी चीज़े चेक होती है जैसे कि आपका patience जैसे कि आपका confidence level और साथ ही साथ आपका presence of mind अगर ये सारी चीज़े अगर हमने एक साथ acquire कर ली तो J-Advance के examination के अंदर एक अच्छी rank लाने में आपको कोई नहीं रोप सकता है अब आप मैंसे बहुत सारे बच्ची ये सोच रहोंगे कि सर हमें तो strategy नहीं पता है कि जो top rankers use करते हैं IT-J-Advance के अंदर एक अच्छी rank को लाने के लिए तो बच्चो आज इस वीडियो में मैं यही आपको बतलाने वाला हूँ कि J-Advance के examination के जो strategy है वो किस तरीके से plan करें और इसमें मैं आपको वो strategy बतलाने वाला हूँ जो J-Advance 2017 में मेरे एक student यतीच अगरवास जिसने AIR 12 अरजित करी थी J-Advance के examination में उसने apply करी थी यतीच मेरे student था जिसने J-Advance 2017 के अंदर out of 366, 325 marks लेकर आया था और एक शांदार rank AIR 12 अरजित करी थी और गुजरात के अंदर उसने बिलकुल rank 1 की तरह मचाया था शुरुआत में यतीच struggle करता है था examination में अच्छे numbers लाने के लिए और वज़य थी examination में एक अच्छी strategy नहीं बना पाना मुझे पता था कि student काफी हुनार है और class में खासकर उसका जो performance है वो बहुत अच्छा रहता था मैंने बहुत सारे points जो है वो यतीच को बतलाया जिससे उसके examination strategy में काफी सुधार आया और ultimately वो AIR 12 तक पहुँचा जो की उसकी preparation journey की सबसे बहतरीन rank थी तो बचो ये जो points जो मैं detail में आपके सांथा से discuss करने वाला हूँ अगर आपने इसको best तरीके से use किया तो मेरा मानना कि 50 से 60 परसेंट भी आप examination में improve कर सकते हैं point 1 है बचो जे एडवांस examination की understanding बचो सबसे पहले हमें समझना पड़ेगा कि जो जे एडवांस के examination है वो 6 घंटे का लंबा इमत्याहन है जो जे में से काफी different है और साथ ही साथ अगर हम देखें तो हम जे में में कही न कहीं 300 number के आसपास की लड़ाई लड़ते होते हैं और यहाँ पे जो हम बात करने वाले हैं that is of 360 marks करी-करी वो थोड़ा बहुत बच्वेट हो सकता है लेकिन ये 360 marks दोनों paper को मिला कर है जहाँ पे जे में एक high आप बो बहुत अच्छी rank लेकर आ सकते हैं मतलब क्या है सर इसका इसका मतलब सीधा सीधा ये है कि जो J advance के examination की बात करें तो आपको यहाँ पर ऐसा नहीं सोचना है अपने thought process को ऐसा नहीं बनाना है कि हर question को attempt करना is necessary अगर हम बात करें कि J advance के examination के अंदर अगर हम अपने आपको जात अपनी accuracy को रख पाते हैं तो ये हमारे लिए काफी बड़ी win-win situation हो सकती है J advance examination popular है अपनी unpredictability की बज़ा से अपने different type of test pattern के लिए जहाँ पे J main में आप single correct और numerical या फिर आप integer type questions करते हैं J advance के examination के अगर हम test pattern की बात करें तो हमारे पास single correct होता है multiple correct होता है one or more than one correct होता है matrix matches होते और 7-3-7 आपके पास integer type सवाल भी होते हैं बहुत सारे essay papers भी देखे गया है past में जिसमें single correct questions नहीं भी होते हैं और से वह से multiple correct होते हैं सवाल तो लेकिन last years में गर हम देखे तो single correct का भी option रहता है और उपर से J advance की थोड़ी कोशिस ऐसी रहती है कि जान बूझ कर उसका presentation उसक बच्चों को लगे कि यह तो काफी complex है जिसकी वजह से बच्चे pressure में आ जाएं और जिसकी वजह से tension आ जाएं या panic में आ जाएं कि भाई अभी इस तरह के सवालों को कैसे करना है तो बच्चे सोचनी की सब pressure तो आहीं जाता है ना बच्चों pressure नहीं आएगा अगर आप मेरी बात को अच्छी तरीके समझो और उसको follow करो इसलिए मेरी यतीश और आज भी जुतने भी बच्चे जो इस examination में एक top rank लेकर आना चाहते हैं उनके लिए एक simple सी advice है कि दिमाग में कोई भी ऐसे number के parameter को लेकर examination hall के अंदर ना जाएं सिर्फ इस बात पे focus करें कि हम जादा से ज्यादा सवालों को solve करने की कोजिल करें और साथ ही साथ हम उसमें ज्यादा से ज्यादा accurate रहें accuracy को हम बहुत अच्छे लेबल तक लेकर जाएं तो अपने mind को बिल्कुल cool and calm रखे examination के अंदर pressure आए पैनिक आए तो भी उसके उपर ज्यादा ध्यार नहीं दीजे क्योंकि 50% अगर आपने कर लिया तो एक बहुत अच्छी IT एक बहुत बढ़िया rank आपको मिल जाएगे आप अपने बहुत ही बहतरीन करियर की तरफ आगे बढ़ जाएगा दोस्तों point number 2 है sequence of solving जो की एक अपनी आप में बहुत ही जादा important बात होने वाली है advance के paper में देखा जाए तो sequence of solving बहुत जादा matter करती है एक तो किस order में आप subjects की sequencing करते हैं और दूसरा किस order में उस subject में जो question patterns हैं उसको किस sequence में आप solve कर रहे हों that is very much very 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 important thing बचो एक और strand को जसने मैंने 2015 पड़ाया था उसने last moment जाके यह जो sequencing है उसको अपनी तरफ से बहुत arbitrary कर दिया था examination hall में जाकर जिसकी वज़े से वो double digit rank में आ सकता था लेकिन ultimately उसके 3 digit वाली rank आई तो बचो आपको यह समझना पड़ेगा कि जो sequencing है that is very important बहुत सारे बच्चे कहते हैं कि हमी तो सर बताये गया कि पहले chemistry करते हैं फिर physics करते हैं फिर math करते हैं यह बिलकुल भी जरूरी नहीं है यह आपने जो अभी तक के examinations दिये हैं उसके हिसाब से आपको जैसे भी लगता है कि आपका aggregate total जो है जिस भी sequencing order में best हो पाता है वो बहुत जादे important है यह examination एक confidence का examination है आपको सबसे पर्थम तो वही चीज लेनी चाहिए जिसमें आप बहुत अच्छी तरीके से confident है लेकिन उसमें ध्यान रखना पड़ेगा कि time limitation का भी अपने को दिमाग में रखना पड़ेगा एसा नव कि जो first subject आप लो उसे बहुत लंबे समय तक time दे दो और जिसके कारण बाकी जो subject से वो affected हो जाएं तो यानि aggregate total को बढ़ाने की strategy के उपर focus करना पड़ेगा it can be chemistry, physics, math, it can be chemistry, math, physics बेरी कोशिश यही होती है कि जो सबसे मेरा weak topic है उसो कही ना कहीं middle में arrange करें टॉपिक की तरफ बढ़े, just suppose कर लिजे कि मेरा chemistry का जो paper है या chemistry जो है उसमें मैं बहुत comfortable feel करता हूँ I feel very confident तो पहले तो मैं chemistry लूँगा, यह कोशिश करूँगा कि chemistry को 40 minute के अंदर या 35 minute के अंदर complete कर लूँ अगर मुझे लगता है कि नहीं यार मेरा math है वो थोड़ा सा come strong है और physics थोड़ा सा better city में है तो हम math को बीच में लें so that हम अपने aggregate total को बढ़ा सकें फिर उसके हिसाब से हम काम करें तो इसका मतलब हुआ कि आपको अपने command के हिसाब से preference को set करना पड़ेगा और फिर आप देखिएगा कि क्या गजब का confidence आपका paper के अंदर रहता है अब बात करते है question type preference की तो बचो आपको पता है J main में तो सिर single correct और numerical type या integer type ही होता लेकिन यहाँ पर different different तरक के सवाल होते है अगर आपके paper में single correct questions है बचो तो single correct question को सबसे पहले लेना is very much important फिर अगर आपके जो comprehension या paragraph वले type है अगर वो आपके particular paper में जो आते ही आते हैं वो अगर single correct type के हैं तो उसको आपको पहले करना चाहिए अब ब multiple correct के लिए अपन इसको ऐसे कर सो सकते हैं कि आपके लिए वर्दान भी हो सकता है और अभिशाप भी हो सकता है ये depend करता है कि आप इसको वर्दान या अभिशाप में से कैसे आप क्या बनाने वाले हैं अपनी कोशिस यही होने चाहिए कि जवरदस्ती multiple questions यानि कि जो one or more than one correct है उसमें जवरदस्ती कोई भी answer को नहीं mark करें जो naturally आपका आ रहा है बस पूतने कोई ही mark करें जो आपको लग रहा है कि नहीं यार ये सही है और जिसमें थोड़ा भी doubt है उसको बिल्कुल हाथ मत लगाएगा reason क्या है कि minus two negative में आएगा minus two negative अपने आप में फिर partial marking जो हमारे को मिल रहा है उससे हम जितना ज़्यादा gain कर सकते हैं अपने great total को बढ़ा सकते हैं बस वो काम कर लिए हो सकता कि आपने partially correct ही किया हो लेकिन हो सकता कि वही complete correct भी हो जाए लेकिन अपनी क्योशिश ही हो नीचे कि एक भी doubtful answer को multiple correct में नहीं टच करेंगे क्योंकि वो minus 2 जो है वो last minute बहुत अखडने वाला है उसके बाद आता है अपका integer type question, integer type questions में भी कोशिच कीजिए कि सबसे पहले select करें जाचे कि एकर माल लिजे कि मुझे पता है कि ये 5 topics जो हैं वो मेरे wonderful हैं कोई कहता है कि definite integration, area under curve, differential equation, matrices इस तरह के topics में मैं काफी comfortable हूँ तो मैं कोश chemistry में भी करें ऐसा similar हम physics में भी करें कि जो भी हमें पता है कि ये 5 chapters हैं जिसमें मेरे को कोई नहीं पकड़ सकता है 90 to 95% सवाल में इसमें सही कर लेता हूँ तो उन particular topic की questions को चुन-चुन के कर देना is very much important और अगर negative marking नहीं है दोस्तों तो definitely आपको इसमें अपना hidden trial approach जरूर किल्कुल नहीं मारना है क्योंकि कुछ कप कुछ हो जाए आपके हाथ में पूरा सीन ना रहे ऐसा मैं नहीं चाहूंगा बच्चो point number three paper two is also equally important and साथी साथ it is independent from paper number one इसमें मैं आपको अपना personal experience शेर कर सकता हूँ जब मैं paper one देने किया था बच्चो है ना उसमें भी दो पालियों में paper होते थे उसमें subjective paper होते थे उसमें लिखना बढ़ता था तो जब मैं paper one में गया था तो मैं late पहुंचा था just because कि जो मेरा examination hall था वो थोड़ा सा मतलब जहां में रहता था वहां नहीं था it was outside that state तो मैं पहली बार उस state में गया था तो थोड़ा सा जिननों को मुझे पहुंचाना था वो कहीं ना कहीं late हो गया उसकी वज़ा से जो paper one है वो थोड़ा सा मेरा काफी struggle से गुजरा फिर तो फिर ये सब चीजे दिमाग में चलने लग गई फिर paper two आया तो कहीं ना कहीं paper two में मुझे लग रहा था कि effect ना हो जाए लेकिन मैंने देखा क्या कि मैंने धीरे धीरे उन बातों को छोड़ दिया और paper two में पूरी अच्छी तरीके से किया and it was better than paper one तो बचो अपन को भी ये चीज़ समझना है कि paper one और paper two एक तो है independent है equally important है तो कोशिश किजे कि जो paper one से paper two के बीच का आपका समय है उसमें किसी से कोई भी परिच्छा पे चर्चा करने की जुरूत नहीं है अपने focus को अपने goal को फिर से दिमाग में re-affirm करने की जुरूत है उसके लिए अगर paper one के बारे में बहुत light सी चीज़ी खाएं so that कि आप second paper में full energy के साथ पोड़ कर मचा कर आएं हम paper two को इस perspective से भी देख सकते हैं कि paper one में अगर कुछ कमी रह गई तो paper two को हम बहुत अच्छी तेग के से करके आएं तो जो बीच का break मिले उसको fully utilize कीजे with a positive mindset ऐसा बिलकुल paper one के कोशिस नहीं करनी अपने आप भूल जाना है मतलब अपनी कोशिस ही होनी चाहिए एक positive mindset रखना चाहिए और cool and calm दिमाग को जितना relax कर पाएं उतना दिमाग को relax करते हुए second paper में जाए full on energy के साथ जाएं मस्त मचा के आएं फिर से next बात करते हम लोग bonus tip की bonus tip जो की अभी अब जो सला दे रहा हूं वो भी equally important है सबसे पहली चीज़ दोस्तों rough work को बिल्कुल उल्टा सीधा मत करना देखो वैसे भी time जो है कम मिलता है बहुत बार क्या होता है कि जो भी scribble pad मिलता है बच्चों को जिसमें वो solve कर रहे होते हैं कुछ भी randomly करने लग जाते हैं randomly करने से अग पिर साब को नए सिर्य से सोचना बढ़ता है तो अगर हम अपने rough work को थोड़ा organized manner में करें थोड़ा साफ सूतरा करें तो फिर से अगर जब हम re-attempt करने आते हैं उस सवाल को तो हमारा समय थोड़ा बच जाता है बचो नहीं तो क्या होता है एक ही सवाल को तो या तीन बात क करना पड़ सकता है neat and clean rough work करने से एक फायता ये भी होता है कि कभी कोई गलती हो गई हो बीच में तो तुरंट से वह पकड़ में आ जाती है और अगर आपने बहुत ही अगली calculation कर रखा है तो definite सी बात है कि वह चीज वहां पे बहुत अच्छा impact नहीं डालती है आप साम नेचन हाल में जल्दी पहुँचिए कोशिश कीजिए बिलकुल on the time या उससे before रहें साथी साथ कुछ light जरूर खा के जाए कि बहुत बार ऐसा हो गया है बहुत बार मतलब एक बहुत अच्छा student था जिसके साथ ऐसी गटना कड़ गई थी कि सुबह में उसने अच्छी तरीके से breakfast नहीं लिया जिसके वज़ेस उसको vomit वगेरा हुआ विकरांत गर्ग स्टुडेंट का नाम था उसने बहुत अच्छी preparation करी थी दो साल में वो deserve करता था कि single desert rank लेकर आए link कहीं ना कहीं थोड़ा सा impact खराब होनी के वज़ेसे उसका जो rank है वो double desert ने पहुँच गय किजिए कि हम थोड़ा सा light खाना का कर जाएं और जरूर का कर जाएं और energetic हो कर जाएं और देखो दोस्तों 100 बात की एक बात positive हो के जाएं पूरे positive mindset से जाएं so that कि हम वहां जो भी अपनी अकल अपनी सूझ भूज अपनी presence of mind से जितना जादा बढ़िया हम crack कर सकते हैं इस examination क को उतना बढ़िया crack कर कर के आएं साथ ही साथ कोशिश किजिए कि अब जो बचे हुए दिन हैं उसमें 9-12 और 20-25 के बीच में जितना आप अपनी calculation करने की चीज़ों को maximize कर सकते हैं एक picture schedule follow कर सकते हैं सुबह उठने से लेकर रात तक सोने के लिए तो that would be best क्योंकि वो सबसे ज़्यादा impact आपके examination वाले day में लेकर आएगा बस इसके अलावा ज़्यादा दिमाग लगाने की बहुत ज़्यादा जरूत नहीं है जो भी आप previous year papers भी कर रहे हो तो कोशिश किजिए कि examination के 3-4 दिन पहले वो करना बंद कर दें और सिप वैसी चीज़े ही calculate करें जो आपने examination देना है कोई सवाल है तो आप पूछ सकते हैं 2026 में भी अगर ज़्यादावांस के अंदर आपको examination देना है तो भी आप वो सवाल मुझसे comment में पूछ सकते हैं तो full and final बात यह है कि अन्ना सेना को बिल्कुल strong तरीके से जाना है ज़्यादावांस के examination में मचाना है छे जब आप अपने dream को जब आपने aim को complete करने वाले हैं तो all the best मेरी side से बचो and crack your examination बस अपनी तरफ से best कर दो उसके बाद भगवान जो है वो बाकि सब कुछ कर देगा आपके उपर मेरा धेर सारा आशिरवाद है धेर सारा प्यार है इसी तरीके से जंकर मेहनत करते रही है ला में आगे